जाकन की राजधानी राची में धर्म परिवतन का एक संसनी खेज मामला सामने आया है एक बच्ची को मौसीन नामक सक्स चार साल पहले अपने प्रेम जाल में फसाया और उसका यौन सोसन करता रहा तब बच्ची क्लास सेविंध में पढ़ती थी और उसका यौन सोसन तब तक होता रहा जब तक वह बालिग नहीं हो गई अभी महस तीन महीने पहले जब वह लड़की बालिग होई तो मौसीन ने इस बच्ची के साथ निकाह की आड़ में धर्म परिवर्तन कराने की कोशिस की आप एक बार बढ़ेए आप शादी करने गए थी महसीं के साथ फिर आपको कैसे लगा कि वह धर्म हो रहा है मेरा मेरा जबिशाद करके घर है उसके बार पते चला कि इसलाम कभू करवा रहा है आप उसके घर चेली गई? हाँ घर पे आपको क्या कहा जाता था? घर में हम बोलते थी कि हम पूजा करना है, ऐसे करना है, दो लोग बोलता था कि नहीं आप पूजा हो जा कुछ नहीं करना है अब रोजा नमाज करना है, बस यह करना है धर्म परिवर्तन जैसा कि हम लोग एक फुटेज देखें, उसमें है कि कल्मा पढ़ाया जा रहा है, तो आपको क्या लग रहा था कि उस समें निकाह हो रहा था या धर्म परिवर्तन और तो क्या आपको कुछ समझ में हा रहा था उस बाद? हमको पर सही रहा था कि साधिय और लेकिन वो इसलाम के कभूल को रहा था और फिर कल्मा पढ़ा रहा था हमको, पांचे कल्मा पढ़ाया था जबरंग या बहला फुसला कर धर्म परिवर्तन कराना अपराद है, क्या आपको जान करी है इसकी? नहीं पता था हमको अब आप क्या चाहती है, मौसीन को क्या हो? हम चाहते कि इसको सजा हो आप एक ची बताइए कि जब आप क्लास सेवित में थी, तब आपके संपत में आया हाँ फिर उसके जाल में आप कैसे फस गई? वो बस मतलब स्कूल आते थे हम, उसके बाद वो आता था वहीं मिलने के लिए और उसके बाद रिलेसन स्टार्ट हो गया अब क्या आपको नहीं लगता है कि आप पुलीस के पास जाएं, पुलीस के पास आपका परिवार कभी गया था? हाँ, मेरा फैमली गया था, मैं ममी गयी थी, लेकिन वो लोग उल्टा फुल्टा बोलके, गाली रहे के वो लोग निकाल लिए था, बुल्दापकी बेटी ही गलत है अब आप सिर्फ ये चाहते हैं कि मौसिन पे करवाई हो या उसके पूरे परिवार कर रहे हैं? हम चाहते हैं, कि उसको पूरा परिवार्ट हो, उसका इसकी मौसिपे और उसके जादा आप जो कुछ भी बूल रही है, क्या कोई दवाव है आप के ओपर, कि आपके मतरत समाज के तरब से नहीं आप सी वे से करना है कोई दवाब में आप ऐसा बोल रहे हैं कि आप एकदम आप चाहती हैं कि आपके धर्म को जबरन या बहलाद फुसला कर परिवर्तन करा जा रहा था तो अब कारवाई उस पर होनी चाहिए हाँ चाहती है उस पर करवाई होनी चाहिए नेशनल अस्तर की शूटर थी तारा साथेयो उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था और मामला रास्टी अस्तर पर सुथियों में आया था उसके बाद से रकीबूल आज तक जेल में है अब इस बच्ची को एक उमीद है कि पुलीस में जाने के बजाए अब पुलीस में जाने के बजाए मीडिया में संपर्क करना ये बताता है कि पुलीस पर से इस परिवार का कॉन्फिडेंस तूट गया है अभी ने नयाए की एक आस लगाए बैठे हैं ये लो और चाहते हैं कि मीडिया में ये बात आए और उसके बाद प्रशासन और सरकार हरकत में है ETV भारत के लिए राची से मैं राजिस कुमार